Good evening traders and investor, आप सभी का स्वागत है vivek Mishra trading में। ट्रेडर्स, हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं PNB बैंक के ऊपर बात करने वाले हैं, मतलब Punjab National Bank के ऊपर कि कहाँ पे बाई करना चाहिए। बहुत अच्छा सपोर्ट दिख रहा था तो अच्छी बाई की कॉल भी बन रही है। तो आप लोग अगर इस वीडियो में पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग sharemarket से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट होता है पोस्ट करते रहते हैं और आप अपने डाउट भी पूछ सकते हैं। तो हम लोग देखिए ट्रेडर्स, PNB बैंक जो है वो अभी thirty eight rupees forty five पैसे के आसपास बन रहा है, मतलब trade कर रहा है, तो काफ़ी क्लोज में इसके आसपास पे सपोर्ट है, तो बहुत अच्छी कॉल भी बन रही है बाई करने की। और जो NEWS चल रही है उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। आपको पता ही है PNB एक अच्छा बैंक है ही, फरवरी के बाद जब से लॉकडाउन लगा है काफ़ी डाउन trade कर रहा है, बट स्टिल अभी तक जो आ, लोगों ने हार नहीं मांगी है वो वापस से रिकवर करके ऊपर तो जाएगा ही। तो अब जो नेक्स्ट कमिंग अर्निंग के रिजल्ट की डेट बताई जा रही है, जो आएगा क्यू फोर का नंबर, वो मई 18 को, तो अभी टाइम है। ईपीएस जो है इसका 0.75 है, तो ठीक ठाक है। market कैपिटल 402 बिलियन की बहुत बड़ी market कैपिटल है। डिविडेंड रेट परसेंट जीरो है। प्राइस अर्निंग रेशियो 50.55 है, तो मतलब ओवर है, तो ठीक ठाक है अभी कंडीशन। फाइनेंसेस पे आगे बात करें तो वैल्यूएशन पे आ जाता है, number of share holder seven lakh ninety eight thousand लोग होल्ड करके चल रहे हैं। सबसे बढ़िया बात पता है क्या आप लोगों को, जो अभी फ्रेश एंट्री ले रहे हैं, जो इसमें नया एंटर कर रहे हैं, उनके लिए ये प्राइस बहुत वैल्यूएबल होने वाला है, जो लॉन्ग इसको होल्ड करने वाले हैं, क्योंकि आने वाले टाइम पे इसकी कंडीशन और बेहतर होगी और और अच्छा मुनाफा इस पे आपका बनेगा। तो अभी भी प्राइस हिस्ट्री पे नजर डालें तो एवरेज वॉल्यूम 10 डेज का 136 मिलियन बन रहा है, मतलब बहुत ज्यादा एक्टिव रहता है। 52 वीक हाई 46 रुपीज 35 पैसे गया था अभी हाल फिलहाल में, 52 वीक लो जो है 26 रुपीज 30 पैसे है। इस हिसाब से ठीक ठाक रिटर्न कंपनी ने दिया है। अगर हाई लो का देखें, बैलेंस शीट 1 मंथ बाद 2 मंथ बाद जब अपडेट आएगी, अब तो जब इसके क्वार्टरली नंबर आएंगे तभी अपडेट करेंगे, या बैलेंस शीट पहले अपडेट कर देते हैं तब भी हम लोग जानेंगे कि कैसा आया है 2021 मार्च का नंबर। तो अभी बैलेंस शीट देखने का ऐसे कोई फायदा नहीं है, फिर भी मैं आपको बता दूं एक बहुत बड़ा नंबर दिख रहा है, वो है टोटल एसेट इसका। इसका टोटल एसेट है 12.762 ट्रिलियन का, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर आ जाता है। तो ये एक अच्छी बात है, इसके पास जो एसेट है वो काफी ज्यादा है कंपनी के पास। आगे बात करें बैंक के ऊपर, Punjab National Bank के ऊपर, तो फॉर्मली जो इन्होंने एक न्यू आर्म किया है कि non financial support service for credit card business के लिए, जो कि एक अच्छी बात है। ये देखिए एथरॉइड कैपिटल जो न्यूली फॉर्म कंपनी ने किया है वो 250 मिलियन इंडियन रुपीस का किया है, जिसको डिवाइड किया है 25 मिलियन इक्विटीज में। तो ओवरऑल देखा जाए तो कार्ड एंड सर्विस जो undertaking non financial support services है रिलेटेड क्रेडिट कार्ड और बैंक के वर्क के रिलेटेड, वो अब एक तरीके से होली एक न्यू ऑन Subsidiaries बन के उभरेगा, जो कि एक अच्छी बात है। तो ओवरऑल ये ठीक ठाक NEWS है, जो लोग बैंक से रिलेटेड हैं उनके रिलेटेड भी है और sharemarket के हिसाब से भी ठीक ठाक NEWS आ जाती है। तो देखिए शेयर जो है टेन रुपी ईच पे पेड किया जाएगा, अप टू कैपिटल जो है 150 मिलियन रुपीस का, divided into 50 million equity share according to, ये अभी लेटेस्ट की NEWS है, मतलब 18 को ही आई थी, तो वहां पे ये फाइल किया गया था, वेडनेसडे की NEWS है, तो उस हिसाब से। तो ये है अभी नया इसका जो क्रेडिट कार्ड के ऊपर करके चल रहा है। अभी देखिए एचडीएफसी में भी आरबीआई ने अभी तक हटाया नहीं है उनको क्रेडिट कार्ड वाला, जबकि बोल रहे थे कि हो जाएगा क्रेडिट कार्ड अवेलेबल। मैं अभी हाल फिलहाल में बैंक पे पता करने गया था तो वो बोले कि अभी क्रेडिट कार्ड नहीं हो पाएगा, तो इसलिए मुझे पता है। तो PNB का ये सब ऐसा कोई दिक्कत है नहीं, तो ठीक ठाक है PNB का। तो आगे बात करें Punjab National Bank पे, तो market कैपिटल बहुत बड़ी है ही, 40,287 करोड़ की। उसके बाद बुक वैल्यू भी 61 रुपीज है, तो अपने अपने बुक वैल्यू से भी नीचे trade कर रहा है, तो आपको एक अच्छी जगह पर मिल जाता है अभी भी बाई करने के लिए। देखिए ट्वेंटी सिक्स रुपीज भले ही लो गया था, उन प्राइसों पे जो बाई किया है तो जाहिर सी बात है वो प्रॉफिट में, जो हाई पे भी बाई कर रखे हैं, मतलब अभी इस मंथ इस ईयर से लास्ट ईयर के पहले के बाई कर रखे हैं, जो 61 से ऊपर भी बाई कर रखे हैं वो भी होल्ड करके रखे हैं, कंपनी में कोई इतनी दिक्कत नहीं है। वैसे भी प्राइवेटाइज प्राइवेट प्राइवेटाइज करने की बात चली रही है। अभी देखिए कैसे कैसे उनका होता है, जैसे जैसे अपडेट आएगा अच्छा है, PNB भी उसमें शामिल रहे। तो बाकी आगे बात करें आरओसीई और आरओई पे, तो दोनों प्लस प्लस में है, भले ही बहुत छोटे नंबर से ठीक ठाक है पर बहुत कम है। आने वाले टाइम पे अगर ये बेहतर होता रहा, जबकि सुधर रहा है, एक अच्छी बात हो सकती है। फेस वैल्यू टू है तो पहले अब जो एक ही चांसेस है इसको स्प्लिट होने का, तो ऑल टाइम हाई 280 रुपीज है। प्रोमोटर्स की होल्डिंग करंटली 76.9% एक बड़ा नंबर। रिटर्न ऑन एसेट भी zero point zero zero point zero five percent का रहा है, तो बहुत छोटा ये भी आ जाता है, फिर भी ठीक है क्योंकि नेगेटिव में नहीं गया। प्रॉफिट ग्रोथ पिछले 12 महीने में, सेल ग्रोथ पिछले 12 महीने में दोनों ही बहुत अच्छी बढ़ी है, जो कि बहुत अच्छी बात है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट जो है वो भी बहुत शानदार तरीके से बढ़ा है 29.7%। तो ओवरऑल बैंक अच्छा कर रहा है, कंडीशन बेहतर हो रही, रिकवरी जो है वो धीरे धीरे दिखाई दे रही है, इसीलिए थोड़ा लोग हट रहे हैं इससे, पर हटने की कोई जरूरत नहीं है। मैं बता रहा हूँ ये ये 60 तक भी जाएगा। जो अभी करंट वैल्यू पे बाय करेगा, अगर 60 पे भी निकल रहा है तब भी उसको अच्छा रिटर्न मिल जाएगा। पर मैं 60 के बाद भी निकलने वाला ऐसा बैंक है नहीं कि आपको उस पर निकल जाएंगे तब भी कोई दिक्कत है। आगे आने वाले टाइम पे और अच्छे रिटर्न ये कंपनी ये बैंक जो है दे सकता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न ओवरऑल अच्छी कंडीशन में दिख रहा है। गवर्नमेंट की होल्डिंग पहले नहीं थी, अभी इसमें 0.03 बढ़ी है दिसंबर में, तो वो एक चीज नोट करने वाली है। बाकी ओवरऑल ठीक ठाक कंडीशन इसकी है। आगे बात करें चार्ट पे, जो कि हम लोग मुख्य तरीके से बात करने वाले थे, तो सपोर्ट जो बन रहा है थर्टी सिक्स रुपीज फोर्टी पैसे पे, तो देखिए सपोर्ट के काफी क्लोज में है। अभी जो फ्राइडे को बाई किए वो तो बहुत अच्छी कंडीशन में थे, उससे पहले जो जिन लोगों ने बाई किया मतलब एक्सपायरी डे के दिन, वो भी बहुत अच्छी कंडीशन में बाई कर लिए हैं। तो अच्छा खासा टारगेट यहाँ से दिख सकता है अगर इस मूवमेंट को कंटिन्यू रखता है, जिस तरीके से आज जिस तरीके से फ्राइडे को बाइंग आई है, अगर इसको कंटिन्यू रखता है तो आपको अच्छा टारगेट यहाँ से मिल सकता है, क्योंकि रेजिस्टेंस जो है वो 44 तक का बन रहा है और होल्ड करेंगे तो 45 भी जो रेजिस्टेंस है वहां तक भी जा सकता है। तो आपको 43 तक का यहाँ से जो अभी ट्रेडिंग पर्पज से लेके चल रहे हैं वो 43 तक का टारगेट लेके चल सकते हैं। और जो इन्वेस्टर के रूप में है वो भी अगर यहाँ से बाई करना चाहते हैं तो करके चल सकते हैं। लॉन्ग होल्ड करेंगे तो और अच्छे रिटर्न 45 से भी ऊपर के रिटर्न मिलेंगे। मैं ऐसा नहीं बताता कि आने वाले टाइम में दो सौ रुपये कब हो जाएंगे, ये सब चीज़ें देखिए बकवास है, जिस तरीके से डाटा रहता है। हाँ, आने वाले टाइम पे आप एक अनुसार के तरीके से कर लेते हैं कि हाँ दो सौ जाएगी, हर कंपनी का ऐसे कर सकते हैं आप, अगर कंडीशन बेहतर हो रही है और इसकी बेहतर हो रही है तो हाँ अच्छी बात है, ये भी आने वाले टाइम पे दो सौ तक जा सकती है। पर अभी जहां तक का डाटा है उस हिसाब से हम लोग लेके चलते हैं। मैं जहां तक का बनता है कि यहाँ तक अभी सिक्सटी तक का दिख रहा है, सिक्सटी तक जाए, उसके बाद आगे का चेक करेंगे कि उसके बाद क्या करना है। ऐसे नहीं कि अभी से ही टू हंड्रेड का टारगेट लेके चल रहे हैं और पता चला कि तीन साल बाद ये टू हंड्रेड की बजाय ट्वेंटी रुपीज़ पे चल रही है। तो वो वाली चीज़ से बचने के लिए आपको जितना ज़्यादा डाटा अवेलेबल है उसी पे ही अपने टेक्निकल, उसी पे अपने खुरापाती दिमाग का इस्तेमाल करिए या अच्छे दिमाग का इस्तेमाल करिए, जहां तक बन रहा है वहीं तक पता करिए। ये नहीं कि बीस दिन बाद आ, मतलब दस साल बाद कहाँ कंपनी जाने वाली है। देखिए तब तक जब आप इन्वेस्टमेंट उतने टाइम तक करेंगे ना, तब तक आप इस दस साल तक अगर आप market में जुड़े रहे ना, मैं सही बता रहा हूँ, दस साल अगर आप market में जुड़े रहे ना तो आप ये छोटी सी चीजें जो है इनको सोचना ही बंद कर देंगे कि दस साल बाद कंपनी कहाँ जाएगी, जब आपकी इतनी बढ़िया है, क्योंकि आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा। हमको पता है ना, कोई ऐसा नहीं है कि आज से दस साल बाद कंपनी, हाँ एक अपने मन में रफ आइडिया ले लिया बहुत है, पर ये नहीं कि उसके ऊपर आप लोग चलिए छोड़े उन चीज़ों को ज़्यादा कंटिन्यू करते। तो ये है वो डाटा अभी जो करंटली नजर आ रहा है PNB में, आप इसमें जरूर से बाई कर सकते हैं। Thanks for watching this video.